बड़ा आश्चर्य लगता है, आदरणीय जीतन राम मांझी बहुत सीनियर हैं, मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उनको यह आरोप लगाना, एक मुख्यमंत्री के इतनी सिक्योरिटी रहती है, इतने सब चेक होके होता है, कोई थाली में उनके जहर कैसे मिला सकता है? ये तो बकवास बात है, ये तो ऐसे ही बोलने की बात है। देखिए, कोई भी कुछ भी बोल सकता है, लेकिन जहर मिला देगा एक मुख्यमंत्री के थाली में, जो वो कह रहे हैं, ये बिल्कुल ये असंभव है। और इस पर बोलना बोलने दीजिए, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है। ये आधारित जनगणना उन्होंने करवाया है, पूरे देश में कहीं नहीं हुआ, बिहार में इसकी शुरुआत हुई है, तो निश्चित तौर पर कि अच्छा काम हुआ है और उसके खिलाफ लोग बोल रहे हैं, तो निश्चित तौर पर माननीय मुख्यमंत्री जो अच्छा काम कर रहे हैं, वो आठ बार मुख्यमंत्री रहे हैं, आपको बता दें अठारह उन्नीस वर्षों से वो मुख्यमंत्री हैं और काम तो कर ही रहे हैं, इसमें कोई बात नहीं है। बिहार एक गरीब राज्य है, इन्होंने विशेष राज्य का दर्जा मांगा, मिल नहीं रहा है। विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा तो और भी जाति आधारित जनगणना बहुत सही काम है, लेकिन जो लोग छूटे हैं, मैंने भी एक दिया है पत्र कि ये वेबसाइट अपलोड करके उसमें सर्च और ऐड ऑप्शन होना चाहिए, ताकि हर लोग जो छूटे हैं, क्योंकि मान लीजिए गरीब परिवार है, कहीं बाहर गए हैं इलाज कराने, कोई घर में नहीं है तो वो छूट गए। मान लीजिए कोई काम करने, जो गरीब लोग है, माँ भी काम करने चली गई, बच्चे स्कूल चले गए, उनके पिताजी भी काम करने चले गए, तो वो उस समय आया, वो घर पे नहीं है, वो छूट गए हैं। निश्चित तौर पर वेबसाइट अपलोड होना चाहिए, डाउनलोड करके वहाँ पर सर्च और ऐड ऑप्शन दे दीजिए, ताकि जिसका छूटा है उसमें देख के उसमें लोग डाल दें। जाति आधारित गणना खिलाफ कोई भी बोल रहा है, चूंकि बहुत अच्छा काम है, तो निश्चित तौर पर थोड़ा बहुत तो आक्रोश आता है, आक्रोशित होगा लोग, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत आदरणीय जीतन राम मांझी के बारे में मैं भी सदन में था तो वो बोले हैं कि मैंने मुख्यमंत्री बनाया है और ये उलट पुलट बात कर रहे हैं। उन्होंने तो सीधे कहा कि यह टेबल पर जाति आधारित जनगणना बना है, जो ऐसा नहीं हुआ है। मैं, मैं भी देखा हूं कि आए हैं लोग, घर घर गए हैं, लेकिन कुछ लोग छूटे जरूर हैं, लेकिन यह कहना कि टेबल पर बनाया गया, यह उनका बयान बिल्कुल गलत है। कोई भी आक्रोशित होगा, काम जो आप करोगे या मैं करूंगा और बोलेगा कोई काम ही नहीं किया, टेबल पर बना दिए, तो निश्चित तौर पर थोड़ा आक्रोश होता है। लेकिन ये बिहार के हित में बना है और जाति आधारित गणना अच्छी चीज है, सब लोगों को उसका हक मिलेगा।